Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कान्हा जी के लिए, छोटे से कान्हा जी के लिए ड्रेस, जो कि बनाई है हमने ज़ीरो से एक नंबर कान्हा जी के लिए बनाई है। ये मैंने एक सूट था मेरे पास कॉटन का, उसका उसमें से कपड़ा बचा हुआ था तो मैंने उसी से कान्हा जी की ड्रेस बना दी है। छोटे कान्हा जी की ड्रेस है तो इसमें हमें इतना कपड़ा लगता नहीं है बनाने के लिए। तो देखिए इसकी फिटिंग भी फ्रेंड्स कितने अच्छे से आ रही है, मैं आपको पीछे से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए हमने पीछे डोरी लगा रखी है बांधने के लिए, और हमने सिर्फ ये इस तरीके से हमने एक ही पट्टी से हमने इन कान्हा जी की चोली बनाई है। और देखिए हमारे कान्हा जी की ड्रेस का घेरा भी काफ़ी अच्छे से आ गया है। ये ड्रेस आप ज़ीरो नंबर और एक नंबर कान्हा जी को बड़ी ही आसानी से पहना सकते हैं। ये ड्रेस कान्हा जी को एक नंबर को भी बहुत अच्छे से फिट आएगी और ज़ीरो नंबर कान्हा जी को भी। और देखिए घेर भी काफ़ी अच्छे से हमने इसमें सिंपल सी लेस यूज़ करी है। देखिए इसे बनाना फ्रेंड्स बहुत ही आसान है। तो चलिए फ्रेंड्स हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे, आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए फ्रेंड्स आज हम बनाना स्टार्ट करते हैं कान्हा जी की ये बहुत ही सुंदर सी पोशाक। देखिए फ्रेंड्स हम आज की ड्रेस बनाएंगे। ये हमारा कॉटन का कपड़ा है। ये मेरे पास एक सूट का कपड़ा था जिससे मैंने अपना सूट बनाया था, और इसमें काफ़ी शाइनिंग है। देखिए ये देखिए बहुत शाइनिंग है, शायद कैमरे में अच्छे से ना दिखाई दे रहा हो। तो फ्रेंड्स हम आज ड्रेस बनाएंगे ज़ीरो से एक नंबर कान्हा जी के लिए। आप दोनों को ही ड्रेस पहना सकते हैं। हम इसकी लंबाई देखिए हमने इस तरीके से डबल फोल्ड करके यहाँ पे कपड़ा रखा है, और इसको देखिए हमने यहाँ पे कितनी लंबाई ली है, लगभग हमारी ग्यारह दूनी बाईस, बाईस इंच है हमारी, एक पॉइंट ज़्यादा है। बाईस इंच हमारी काफ़ी रहेगी। अगर आप बीस इंच रखते हैं तो भी काफ़ी रहेगी। जितना आप ज़्यादा कपड़ा रखते हैं उतना ही ज़्यादा हमारे ड्रेस का घेरा बनता है, इसलिए मैंने यहाँ पे बाईस इंच लिया है। और ये देखिए हमने यहाँ पे दो इंच चौड़ा, और ये देखिए हमारा यहाँ पे साढ़े पाँच इंच का हमने यहाँ पे लंबा कपड़ा लिया है। ये हमने चोली के लिए लिया है और ये हमारा ड्रेस के लिए। अब हमें ड्रेस बनाने के लिए देखिए सबसे पहले क्या करना है, ये देखिए हमारी किनारी है ये यहाँ पे ड्रेस की कपड़े की, ये हमारी जो हमारी किनारी है इसको हमें क्या करना है, इसको हमें नाम नाम के लिए हमें यहाँ पे फोल्ड करना है। अगर आप इसे फोल्ड ना भी करें तो इस तरीके की किनारी जो है ड्रेस में काफ़ी अच्छी लगती है। हम इसे नहीं भी फोल्ड करेंगे तो भी चलेगा। अब देखिए फ्रेंड्स मैंने कुछ इस तरीके की हमारी यहाँ पे लेस ली है। ये देखिए हमारा यहाँ पे बॉर्डर सा आ रहा है, यहाँ पे हमारा कुछ ये मोटा मोटा सा है और ये पतला सा है। इस लेस को हमें किस तरीके से यहाँ पे लगाना है, सबसे पहले तो हम इसको किनारे को यहाँ से फिनिश कर लेंगे। इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई लगा लेनी है दोनों साइड से। इतना करने के बाद देखिए फ्रेंड्स हमें यहाँ पे जो हमारी लेस आ रही है इसको हमें इस तरीके से यहाँ पे किनारी पे रखना है। ये देखिए सिर्फ हमारा इतना हिस्सा दिखाई देगा। अगर आपके पास इस तरीके का किनारे वाला कपड़ा ना हो तो आप एक काम करिए, हल्का हल्का यहाँ से ऐसे सीधी सीधी इस पे पहले सिलाई लगा देंगे फ्रेंड्स।
और इतना करने के बाद इसको हमें इस तरीके से रखते हुए यहाँ से सिलाई लगानी है। इसकी इतनी इतनी सी हमारी हल्की हल्की सी किनारी दिखाई देगी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम पूरी यहाँ से यहाँ तक इस तरीके की लेस लगा लेते हैं। लेस आप अपनी मर्जी से कोई भी लगा सकते हैं, आप थोड़ी और दूसरी भी लगा सकते हैं, लेकिन काफ़ी छोटे कान्हा जी की ड्रेस है तो मैं ये वाली लेस यूज़ कर रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, हम सीधे सीधे पहले ये लेस लगा लेते हैं और उससे पहले हमें यहाँ पे थोड़ी सी अपनी पट्टी की फिनिशिंग करनी है। फिनिशिंग करने के बाद हम इस तरीके से लेस लगा लेंगे, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप बताएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ये देखिए लेस हमने इस तरीके से लगा ली। देखिए कितनी अच्छी से हमारा इसका लुक आ रहा है, बहुत ही शाइनिंग वाली हमारी लेस है और ये हमारा कपड़ा भी शाइनिंग वाला ड्रेस बनने के बाद हमारी बहुत ही खूबसूरत लगेगी। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने इतना कर लिया है। इतना करने के बाद हमें यहाँ पे सबसे पहले इस तरीके से थोड़ी चौड़ी चौड़ी हम यहाँ पे प्लीट डालेंगे ताकि हमारी ड्रेस काफ़ी घेरदार बन जाएगी। और देखिए हमारी इस तरीके से हमें यहाँ पे प्लीट लगानी है और इस तरीके से प्लीट लगाने के बाद हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। तो चलिए हम फ्रेंड्स यहाँ पे इस तरीके से प्लीट डाल लेते हैं, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप बताएंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे प्लीट लगा ली है और ये देखिए हमारा कुछ इस तरीके से घेरा बन के आ गया। देखिए कितना प्यारा हमारा इसका ड्रेस का लुक आ रहा है। और देखिए हमने इसकी कमर का हिस्सा कितना रखा है, ये देखिए लगभग हमारा तीन इंच है। इसको हम इस तरीके से सीधा पकड़ के नापेंगे यहाँ से। ये देखिए तीन से एक पॉइंट हमारा कुछ ज़्यादा आ रहा है, लगभग हमारा तीन ही मानेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारा देखिए फ्रेंड्स, हमने इतना बना के कंप्लीट कर लिया है ये। इसके बाद हमें क्या करना है, हम अपनी ड्रेस को पहनाने के लिए कान्हा जी को डोरी बना लेते हैं। डोरी बनाने के लिए देखिए हमारे यहाँ पे इस तरीके से मैंने एक कपड़ा ले लिया। डोरी की जगह हम ये कपड़ा ही लगा देंगे। इसकी लंबाई देखिए तीन इंच तो हमारी कमर हो गई और तीन इंच की हमारी कमर हो गई। तो अगर हम ढाई ढाई इंच भी दोनों साइड छोड़ेंगे तो पाँच इंच, पाँच तीन आठ इंच, तो हमारा लगभग हमारा यहाँ पे कम से कम आठ नौ इंच होना चाहिए। मतलब जितना भी आप डोरी लंबी रखना चाहते हैं बांधने के लिए सहूलियत के हिसाब से आप उतना रख सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये ग्यारह इंच का आ रहा है। तो मैं क्या करती हूँ, फिलहाल हम मैं इसको इसी तरीके से लगा देती हूँ, बाद में डोरी लंबी लगेगी तो हम इसको कट करके निकाल देंगे। अब देखिए हमें सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है, ये हमने यहाँ से आधा फोल्ड किया और देखिए इसकी मैं आपको चौड़ाई भी बता देती हूँ। छोटे कान्हा जी की ड्रेस है, ज़्यादा हम चौड़ी पट्टी यूज़ नहीं करेंगे। तो हमारी लगभग ये सवा इंच की आ रही है और आधी हम मार्जिन में जाएगी ऊपर नीचे, तो हमारी लगभग आधे इंच के आसपास ही ये रह जाएगी। तो हमने देखिए यहाँ से सेंटर पॉइंट ले लिया। सेंटर पॉइंट लेने के बाद इसको हमें इस तरीके यहाँ से सिलना है, सीधी सिलाई लगानी है यहाँ से हमें इस तरीके से एक एक पैर की सिलाई लेके हम यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा देंगे। चलिए मैं पहले इतना सिलाई लगा लेती हूँ, उसके बाद आपको नेक्स्ट स्टेप बताऊंगी।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इतना हमने यहाँ से यहाँ तक सिलाई लगा ली है उल्टी साइड से रख के। अब हमें देखिए यहाँ से क्या करना है, बहुत ही आराम से, बहुत ही छोटे कान्हा जी की ड्रेस है तो हम इसे आराम से करेंगे, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करेंगे। देखिए जितना हमने यहाँ पे सिलाया इसको हमने यहाँ से ऐसे फोल्ड किया, इसके बाद हमें ऊपर से भी फोल्ड करना है, ये देखिए इस तरीके से। और ये पट्टी हमें यहाँ से सिलते हुए लाना है, हम इसमें अलग से डोरी नहीं लगा रहे हैं, इसी पट्टी की डोरी लगा देंगे। यहाँ से इस तरीके से सिलते हुए ला के और इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई लगानी है। ये हम नेफा हर ड्रेस में इसी तरीके से बनाते हैं। देखिए इससे क्या होता है, हमारी ड्रेस की काफ़ी अच्छे से फिनिशिंग आ जाती है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे सिलाई लगाते हुए और इधर जाके भी हमें ये दोनों साइड से फोल्ड करते हुए इसको भी हम सीधी सीधी सिलाई लगा देंगे तो हमारा नेफा भी बन जाएगा और हमारी डोरी भी बन जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इतना कर लेती हूँ, यहाँ से सिलाई लगा के इसको कंप्लीट करती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये घेरा भी बन गया और हमने डोरी भी बना के कंप्लीट कर ली। देखिए कितना अच्छा हमारा लुक आ रहा है ड्रेस का। इतना करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे चोली बनानी है। चोली बनाने के लिए देखिए हमने यहाँ पे ये दो इंच का कपड़ा है हमारा, और आप चाहे तो इसको और पतला ले सकते हैं, डेढ़ इंच का भी हम ले सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे दो इंच का ही कपड़ा ले रही हूँ फ्रेंड्स। इसके बाद देखिए हमें यहाँ पे क्या करना है, इसकी लंबाई और देख लेते हैं। टोटल हमारी ये साढ़े पाँच इंच है। इसे हम क्या करेंगे, इस तरीके से फोल्ड करेंगे, अंदर मोड़ेंगे इस साइड से आधा इंच, इसको इधर से आधा इंच जोड़ेंगे, मोड़ेंगे और इतना करने के बाद देखिए हम इसको इस तरीके से सिलाई लगाएंगे। कम से कम हमारी ये मुश्किल से आधा इंच की पट्टी रह जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए इधर से देखते हैं, देखिए ये चार है, ये साढ़े चार है, टोटल हमारी आध इंच की पट्टी आनी चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं इतना कर लेती हूँ, पहले सिलाई लगा लेती हूँ इस पर। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पट्टी पे सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, इस पर भी हमें ये वाली जो लेस है इसको हमें इस तरीके से लगा देना। देखिए इस तरीके से रखते हुए हम इस पर सीधे सीधे सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से हम एक बार यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। तो चलिए सिलाई लगा देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया इसको। अब हमें इसमें देखिए क्या करना है, आप इसको इस तरीके से भी कान्हा जी को पहना सकते हैं और डोरी बना के पहना सकते हैं। आप इस तरीके से भी इसको जोड़ सकते हैं। देखिए ये देखिए बहुत ही सुंदर इसकी फिटिंग आती है फ्रेंड्स। तो इसके लिए देखिए हमने यहाँ पे जैसे ये हमने साढ़े पाँच इंच की इसकी हमने लंबाई ली थी, तो इसमें अगर आपको इस तरीके से पट्टी लगानी है, अगर आप दो पट्टी कट करके सीधी सीधी लगाना चाहते हैं तो साढ़े पाँच इंच बहुत है। और अगर आपको इस तरीके से जैसे मैंने बताया उस तरीके से आप लगाना चाहते हैं तो इसमें कम से कम सवा चार इंच का, साढ़े चार इंच रख लेते हैं हम। साढ़े चार इंच की पट्टी हमारी कंप्लीट करेंगे।
और देखिए हम यहाँ से इसको साढ़े चार इंच काट नाप के हम इसे कट कर लेंगे। इतना करने के बाद देखिए फ्रेंड्स हमें यहाँ पे ये देखिए ये हमारा कान्हा जी के गले में आ जाएगा। इसको हमें क्या करना होगा, इस तरीके से हम इसे तिरछा पकड़ेंगे और तिरछा पकड़ने के बाद इसको सेंटर पॉइंट निकाल के इसको हम इस तरीके से स्टिच कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें यहाँ पे एक सिलाई लगा देनी है, बस हमारी ड्रेस बनके कंप्लीट हो जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे सिलाई लगा लेती हूँ, सेंटर में हमें सिलाई लगानी है। तो देखिए फ्रेंड्स हमने यहाँ से इसको सिल दिया है और हमारी देखिए ड्रेस बिल्कुल अच्छे से बन के कंप्लीट हो गई है। चलिए हम इसे कान्हा जी को पहना भी दे सकते, पहना के भी दिखा देते हैं। देखिए हमारे ज़ीरो साइज़ के कान्हा जी हैं। ये ड्रेस पहनाना बहुत ही आसान है। ये इस तरीके से हमें डालना है कान्हा जी के गले में और ये पट्टी हमें ले जानी है पीछे, ये देखिए। और इस तरीके से हमें कान्हा जी की ड्रेस को यहाँ से बांध देना है। तो देखिए फ्रेंड्स हमारे कान्हा जी की ये ड्रेस हमने बना दी है और इसको हमने यहाँ से अच्छे से बांध भी दिया। ये डोरी हम कान्हा जी की ड्रेस की नीचे ले जाएंगे, ड्रेस के नीचे ले जाके हम इसे एडजस्ट कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हमारे ये ज़ीरो साइज़ के कान्हा जी हैं, इनको ये ड्रेस कितने अच्छे से आ रही है। ये ड्रेस आप एक नंबर कान्हा जी को भी पहना सकते हैं, उनको भी ये ड्रेस बहुत अच्छे से आ जाएगी। देखिए, और देखिए इनका साइज़ कितना छोटा सा है, ये देखिए। तो फ्रेंड्स आपको ये ड्रेस उम्मीद करती हूँ अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो एक लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोज़ लेके आती रहती हूँ। मैं आपसे फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।